हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू पिंकी दिस पार आज बनाने जा रहे हैं रोगनी टिकिया जो की बिल्कुल पिस्किट के जैसे होती है यह आप ब्रेकफास्ट लंच और डिनर कभी भी बना सकते हैं और यह खाने में भी बहुत मज़िदार होती है तो चलिए इंगेजिंस दे की ज्यादा ही डलता है इसलिए हम घी अच्छे से लेंगे और नमक स्वादा नुसार और शुगर टू टीस्पून तो सबसे पहले हम इसमें नमक और शुगर एड़ कर लेते हैं अब इसमें घी भी आड़ कर लेते हैं अब सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस पेशली घी को अच्छे से हाथों से मसल मसल कर मिक्स कर लेंगे और जितना इसे मसल लेंगे उतना अच्छा इसका सौफ्ट डो आएगा घी मुझे थोड़ा कम लग रहा है इसमें मैंने थोड़ा और ले लिया है मैंने पहले 200 ग्राम घी लिया था मैंने 50 ग्राम घी और ले लिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसकी पहचान यह है कि जब आप हाथ से हाथ में आटे को लेंगे तो यह बनने लगेगा और अगर आपका आटा नहीं बन रहा है तो समझ लीजिए कि घी कम है तो आप और एड़ कर सकते हैं जितना हम इसे मलेंगे हमारे टिक्या उसनी ही क्रिस्की और अंदर से सौट बनेगे तो हम इसको अच्छे से मल लेते हैं यह हमने एक बॉल में ल्यूप वांब वाटर यानि थोड़ा गुनगुना पानी लिया है इससे हमारा आटा बहुत ही अच्छा गुनेगा तो हम इसको थोड़ा थोड़ा करके आटे में पानी डालेंगे ध्यान रखेंगे कि हमें थोड़ा क्याटी आटा गुमना है तो ज्यादा पानी नहीं जालेंगे नहीं तो आटा बहुत साफ्ट बन जाएगा तो हमें बस थोड़ा थोड़ा पानी डालके ही आटे को बाइंड करना है आप देख सकते हैं कि हमारे आटे की बहुत अच्छे से बाइंडिंग हो गई है और वन फोज पार्ट आफ वाटर भी बच गया है तो बस आब हमें इसको में और पानी नहीं डालना है एक बार आटा गुन गया तो फिर और पानी डालना है यह मिस्टेक हमें नहीं करनी है यही इसकी में ट्रिक है कि बाइंडिंग के बाद आपने और पानी लगा दिया तो आपका डो हराब ही जाएगा और ठीक्या के बजाए रोटी बन जाएगी तो आप इसे अच्छे से घून लेंगे देखिए आटे ने बतन छोड़ दिया रहा हैं तो बस यही इसकी पहचान है कि डो रेडी है अब हम इसे रोटी के साइज की लोई लेंगे तो कि यह टिक्या रोटी से छोटी होती है अब हम इसे बीन एक्स्ट्रा आटे के सपोर्ट के बेल लेंगे इसमें काफी जाधा घी है तो यह बगएर आटे के सपोर्ट के अच्छे से बिल जाएगे कि इसे लिए से बेल लेते हैं हमारी टिक्या न एकदम पत्ली हो ना एकदम मोटी है हमने इस अच्छे से बेल लिया है ऐसी हम और टिक्या बना लेंगे गैस पर हमने एक तवाच रहा लिया है अब हम इस पर टिक्या को डालेंगे एक टाइम पर हम दो टिक्यों तर सेख सकते हैं इसे हम मीजियम से लो फ्लेम पर सेखेंगे अब इसे हम पलट लेंगे अब हम इसे धीमे धीमे आज पर सेखेंगे अब एक क्लोट की मदब से दबा दबाके हम इसको सेखेंगे हमें ध्यान लगना कि आज ज्यादा तेजनी होनी चाहिए वन्ना हमारी टिक्या जल जाएंगी हमें थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि यह हमें धीमी आज पर सेखनी है तो हमारी टिक्या एक साइट से सिख गई हम दूसरी साइट से भी से से शेक लेंगे तो हमारी टिक्या दोनों साइट से हो गई है देखें कितनी लाल लाल आई हुई है रेड रेड कलर की तो यह एकदम सोंधी बिस्किट की जैसी टिक्या है तो हमारी रोगनी टिक्या रेडी है यह उपर से क्रिस्टी बहुत ही क्रिस्टी होती है देखिए अंदर से खाने में भी बहुत देशी होती है अगर आप देख़ास में पराथा पूरी खाका के बोर हो गए हैं तो ये रोगनी टिकिया ट्राइ करें आपको जरूर पसंद आएगी तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें वीडियो को लाइक करें और इसे जरूर बना के खाएं थैंक्स वार वाचिंग बाई बाई